हेलो फ्रेंड्स मैं से अपनी जयान आपका स्वावत करता हूँ आपके अपने यूट्यूप चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो जो है वो जीएस्टी को लेकर है काफी इंपोर्टेंट टोपिक है वीडियो काफी शोट में रहेगा आपको वीडियो को पुरा हैं तक सुनन होगा या फिर जो बिजनिस है उसको आप कर सकते हैं तो वीडियो जो है वो स्पेशल है काफी स्पेशल वीडियो है आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा और जो पॉइंट्स आपको बता रहा हूं आप इसको नोट कर लीजिएगा काफी हैलफुल आपके लिए रहेगा त तो उस केस में क्या क्या अक्टिविटी उनको करनी होती है ताकि फ्यूचर में कोई भी पैनल्टी इंट्रेश्ट या नोटिस उनको ना आए और इसको क्लोज करने के लिए जीएश्टी में एक स्पेशल प्रोसेस है वो प्रोसेस मैं पूरा यहां पर आपको बताऊंगा इसमें साथ पॉइंट है दूसरा जो ओप्शन आपके पास आता है कि लीगल हायर्स में से कोई भी परसन यह चाता है कि वो इस बिजनिस को एस इस कंटिन्यू कर ले तो वो भी कर सकते है बट उसका भी एक प्रोसेस है दोनों प्रोसेस काफी हीजी है आप एक बार समझ ली के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि जीएस्टी नंबर को आपको कैंसिलेशन के लिए अप्लाई करना होगा बट कैंसिलेशन के लिए अप्लाई करने से पहले जो है जो लीगल हायर्स है वो सारे के सारे परसन एज लीगल हैर्स वो ओत्राइस सिगनेटरी कोई भी एक person को बना सकते हैं बट उसकी जो power है वो automatically आप portal के थूरू नहीं कर सकते हैं वो GST में जो आपके judicial officer है वो GST number आप डाल कर check करेंगे तो सब को पता लग जाएगा तो जो GST में judicial officer है तो वो ही उनके पास यह power दी गई है कि वो ही आपको as a legal hair वहाँ पर add करेंगे ताकि आप cancellation के लिए apply कर पाएं क्योंकि अब वो जो person है वो तो खुद से नहीं कर सकते हैं और जो legal hair से वह ही प्रूफ करेंगे कि उनकी जो लिंक है डिजीट person से कि वो जो legal hair sip है वो उनको खुद से प्रूफ करनी पड़ेगी इसके लिए documents होंगे जैसे पैंकार्ड अधार कार्ड डैस certificate उसके अलाबर जो उस person का relation प्रूफ कर सके officer को तो यह सबसे वाल activity क्या करनी है cancel करने के लिए कि judicial officer से आपको status ले लेना है ताकि वो ght portal पर महाँ पर add कर सके कि आप एक्टिविटी complete कर पाएं जब आपके बास यह पावर आ जाए ऐसे लिगल है आप authorized person बन जाए यह ती के अंडर फिर उसके बाद आपको जितने रिटर्न पैंडिंग है वो सारी की सारी रिटर्न कंप्लीट करनी होती है एक चीज ध्याना किएगा एक फाइनल रिटर्न भी आती है जिस्ट यह 10 वह भी कंप्लीट करनी होती है ठीक है जो रिटर्न का नोर्मल प्रोसेस है वही रहेगा बस महाँ पर जब फाइनल सम्मिशन होता है तो महाँ पर आप ऐसे उत्राइज सिगनेटरी खुद का नेम सेलेक्ट करेंगे कोई भी एक परसन में यहाँ पर उत्राइज बन सकता है वह लीगल है इसकी आपसकी मीच्वल sais financially Understanding होगी थीस दिन के अंदर अंदर जो है वह GST में Stallation के लिए आपको apply करना है उन जब अपला ही कर रहे होँगे तो वह region आपको select कर लेना है कि जो उसमें इक रिजन आता है death of proprietary वालब वह आपको यहाँ पर लेना है ठीक है फिर इसके बाद फूर्थ नंबर पर जो भी इस टोग एज एज ओन डेट जो भी इस टोग आपके बास रखा हुआ है वह सेमी फिनिश्ट पर रखता है रोमैटेल या फिर फिर फिनिश गुर्स भी कुछ भी इस टाइप का हूँ लेंटर करनी होती है तो जीश्ट आपको फाइल करनी है नेक्स्ट में जो आपके पास ITC है अगर कोई मतलब क्रेडिट लेजर में आपका जो ITC अगर बचा हुआ है तो जो ITC हो जाएगा अगर यहां पर इस टोक की लिएबिलिटी नहीं आती है इस टोक कि लिएबिलिटी आती हिए पर फासे बाइबिलिटी आती है तो यह जो जो बिजनेस एगी तो जो वह उस person के estate के legal hairs होंगे तो उनको ये liability भी pay करनी होगी with interest और penalty तो इस चीज का ध्यान लखेगा जो भी authorite person बनेंगे तो उनके ओपर ये जो liability आएगी बट उसके लिए भी special provisions होते हैं act के अंडर में to the extent to which the estate is capable of the meeting the charge तो ये ध्यान लखना है आपको कि अगर discontinue कर रहे हैं आप business तो उस case में सारी activity आपको ये करनी ही करनी है mandatory है अगर ऐसा नहीं करते हैं तो जो GST return है वो delay होते जाएंगी उन पर penalty हो जाएगी penalty कट्ट होते जाएगी फिर जब भी आप compliance करेंगे है उसकी भी late fees चलती है तो ये बैटर है कि time list को complete कर ले दूसरा option आता है उसमें भी कुछ points तो common है सबसे पहला point जो आता है वो यह है कि जो GST number है business continue करने के बावजूद भी जो जो old person का मतलब जो deceased person है उनका जो GST है वो अभी भी कैंसिल हो गई होगा बट अब क्या होगा यह कैंसिल करने के बाद जो लीगल है उसमें से जो भी person उस business को continue करना चाहता है as a proprietary तो वो क्या करेगा एक fresh registration apply करेगा और यह काम उसको कब करना है cancel करने से पहले पहले आपर cancel नहीं करेगा वो पहले एक fresh registration apply करेगा उसमें रिजन लिखेगा death of proprietor और date कि इस दिन जो है proprietor की death हो गई है फिर उसके बाद जो है यह जो legal hairs है जो उसने fresh registration apply किया है वो खुद से ही judicial officer कौन से वाला judicial officer जो की old वाला है मतलब जो business continue होने जा रहा है और जिसके proprietor की death हो चुकी है उस वाले GST officer से इस चीज के लिए कि वुष GST number पर जो अभी legal hair है उसको authorized कर दिया जाए तो उसके लिए क्या करना होगा उस person को approach करना होगा अपने कौन से वाले GST judicial officer जो की business discontinue हो गया है मतलब business तो continue हो रहा है पर लेकिन उसका GST cancel करना पड़ेगा फिर उसका जो stock है वो तब आप transfer कर पाएंगे ठीक है इसके लिए same way point आता है legal hair को prove करना पड़ेगा फिर जो business है वो transfer हो जाएगा transfer कैसे होगा जो भी as on date stock है liabilities है assets है वो सारे के सारे as per latest जो भी पेंडल और balance it होगी उसके हिसाब से वो transfer हो जाएगा और अगर कोई liability आती है से एक से ज़्यादे legal hair से है तो वो आपसमें उसको distribute करेंगे जो भी उनकी mutual understanding होगी ठीक है फिर उसके बाद क्या होगा जो ITC है वो lapse नहीं होगा यह benefit मिल जारा इस case में कि जो ITC बचा हुआ है वो ITC zero to a form होता है उसको file करके new registration इस person ने जो लिया element जो legal hair है उसने जो नए registration लिया है वो इसको claim कर लेगा तो इस case में क्या फायदा मिला जो ITC ledger का balance था वो भी बच गया और जो जो क्या है वो ITC transfer हो गया तो इस type से क्या हुआ कि बिजनिस जो है वो continue में आ गया बट जो old GST number है वो तो discontinue रहेगा क्योंकि वैट की तरह है यहाँ पर कोई ऐसा option नहीं है कि direct जो है बस केवल pen card या अधार अपडेट कर दिया जाए उसमें और वो जो नेम है वो same as it is रहे बस अब प्रोप्राइटर चेंज हो जाए जैस्ट में प्रोप्राइटर चेंज होने का कोई प्रोविजन नहीं क्योंकि यह पैन बेस रिष्टेशन है रिष्टेशन आपको अपने पैन कार्ड में मिलेगा पर सारी की सारी जो बिजनिस के अक्टिविटीज है वो आपके नाप बर ट्रास्पर हो जाएगी इसमें फाइनल लिटन फिर भी आपको फाइल करनी है जो डिसीज पर से नहीं है उसका जो इसकी नमबर था उसकी जिएस्टीर 10 फाइनल करनी है रिष्टेशन कैंसल होने के बाद यह अक्टिविटी करने के बाद जब आप आप इटीज जिरो टू फाइल कर देंगे उसके बाद कैंसलेशन के लिए आपको एंटर गरना है फिर उसके बाद जो है जिस्टेर 10 के लि लग से रिवर्स करने की रिक्वार्मेंट नहीं आती है बट यह चीज़ ध्यानक नहीं है क्या कि जो भी जब बिजनिस कंटिन्यू किया है तो उसमें क्या रहेगा जितनी भी लाइबलेटी अगर फ्यूचर में कभी अराइज होती है जीएश्टी की वो एलोंग विज इं कि सारे कंप्लाइंस कंप्लीट है या नहीं है अगर नहीं है तो उनको कंप्लीट कर लेना है उसके बाद अपने बिजनिस को कैरी आप कर सकते हैं यह था एक सोट वीडियो जिसमें आपको पूरे डिटेल लिए में बता दिया है दो अप्शन है आप अराम से इसको एक्जि देखने के लिए थैंक यू सौमाद